हेलो दोस्तों, आज मैं फिर से आ गई। आप सब कैसे हैं? आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रेसिपी जो सबको पसंद आने वाला है। ऐसे ही सोच रही थी कि आज lunch में क्या बनाऊं और घर पे कोई भी सब्ज़ी भी नहीं था, तो इसीलिए मैं तीनों टाइप दाल ले लिया और तीन घंटा पहले भिगो के इसे छोड़ रखा था। ये बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। ये जो दाल है इसे बहुत अच्छे से धो लेना है। अब मैंने लिया है मिक्सिंग जार। मिक्सिंग जार में सबसे पहले मैंने ऐड किया है मूंग दाल। तो मूंग दाल भी देखिए बहुत अच्छे से फूल चुके हैं। अब मैं ऐड कर रही हूँ भिगोए हुए चना दाल और इसी के साथ मसूर दाल। ये तीनों दाल मिला के मैं पीस लूँगी और ढेर सारे हरी मिर्च मैंने ले लिया है और देखिए एकदम स्मूथ सा मैंने इसे पीस लिया है। आप चाहे तो इसमें अदरक ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसमें अदरक लहसुन का इस्तेमाल अभी नहीं किया है। कुछ भी नहीं डालना है इसमें, बस नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है और बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है कि अच्छे से दाल में मिक्स हो जाए और कुछ इसमें ऐड नहीं करेंगे। अब बहुत ही अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने लिया है एक प्लेट, इसके अंदर ऐड किया है ऑयल और इसे बहुत ही अच्छे से ब्रश कर लेना है। और ऑयल अच्छे से स्प्रेड होने के बाद इसमें ये जो दाल है, मतलब दाल की पेस्ट है, इसे डाल देना है और ऊपर से ऐसे एकदम प्लेन कर लेना है। आप हाथों के मदद से भी कर सकते हैं, चम्मच के मदद से भी कर सकते हैं। अब इसे करना है स्टीम। तो 10 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम में इसे स्टीम करना है। 10 मिनट हो चुके हैं। पहले 7-8 मिनट मैंने मीडियम फ्लेम रखा था, इसके बाद मैंने लो कर दिया। तो अब ये पेस्ट बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं, तो एकदम से नरम ये नहीं है, आप ऐसे उंगली से चेक कर सकते हैं। अब इसे निकाल लेना है और निकाल के ना हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। आपके हाथ में अगर ज़्यादा टाइम है ना तो आप ज़्यादा देर भी इसे ठंडा कर सकते हैं। ठंडा कर लेने से बहुत ही अच्छे से ये प्लेट छोड़ देते हैं। तब तक मैं कुछ प्याज लहसुन ये सब काट लेती हूँ। तो देखिए इधर ये जो दाल है ना, ये अच्छे से ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा बस ठंडा हुआ है। तो अब इसे काट लेती हूँ और काटने के बाद देखिए ऐसे ही अपने आप ये निकल आते हैं। आप अगर और अच्छे से ठंडा कर लेंगे ना, ये और फटाफट से निकल आएंगे। तो ऐसे ही नाइफ़ के मदद से हो या करछी के मदद से हो, थोड़ा सा हल्का सा प्रेशर देने से ही ये निकल आते हैं और एकदम सॉफ्ट बने हैं। तो सारे जो बर्फ़ी है ना, देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है, एकदम परफेक्ट बना है।
इसे आप डीप फ्राई करके ऐसे ही खा सकते हैं, पर हम आज इसका सब्ज़ी बनाएंगे। अगर आपको डीप फ्राई करके खाना है ना, तब आप इसमें लहसुन अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब बनाएंगे इसके सब्ज़ी। तो सबसे पहले मैंने मिक्सिंग जार में ऐड किया है हरी मिर्च, लहसुन और बस एक प्याज जो लंबाई में मैंने चॉप किया था उसे इसमें ऐड करना है, और तीन टमाटर, वो भी एकदम छोटे साइज़ के। इसी के साथ इसमें ऐड किया है मैंने अदरक। ऑयल गरम होते ही इसमें ऐड करना है साबुत ज़ीरा और इसी के साथ सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता। और जो एक प्याज मैंने फाइन चॉप्ड करके रखा था उसे इसमें ऐड कर दिया है। अब ऐड कर लेती हूँ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक ही साथ मैंने पीसा है। आपको अगर एक साथ पीसना पसंद नहीं है तो आप अलग-अलग करके भी पीस सकते हैं। अब फ्लेम को रखेंगे लो और इसे बहुत अच्छे से हमें पका लेना है। तो पकाएंगे तो अभी मसाला भी ऐड कर लेते हैं, इसीलिए हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर मैंने ऐड कर दिया है। रंग खूबसूरत आने के लिए मैंने इधर कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है और इसी के साथ इसमें ऐड किया है बस थोड़ा सा नमक। इसे क्या होगा ना, ये जो मसाले हैं ना ये बहुत अच्छे से पक जाएंगे, वो भी जल्दी से। तो फ्लेम को मैंने लो रखा है, तो ऑयल रिलीज़ होने तक इसे हमें पकाना है और बीच-बीच में चलाते जाना है कि ये नीचे से लग ना जाए। अब इसमें ऐड किया है मैंने दही। दही ऐड करने से इसका जो टेस्ट है ना ये बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आपके पास अवेलेबल है तो आप ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। बिना दही के भी आप बना सकते हैं। तो दही डालने से मसाला का टेक्सचर जो है वो बहुत ही प्यारा हो जाते हैं। तो देखिए अब इसमें ऑयल भी रिलीज़ होने लगे। तो दही और मसाला बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं और ज़्यादा देर हम इसे पकाएंगे नहीं, बिल्कुल परफेक्ट है ये। अब इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर। इधर हाफ चम्मच करीब मैंने गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। आप चाहे तो इसी के साथ कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, पर आज मैंने कसूरी मेथी स्किप कर दिया है। बिना कसूरी मेथी के कभी-कभी कोई सब्ज़ी बहुत ही प्यारा लगता है, तो हर सब्ज़ी में मैं यूज़ नहीं करती हूँ, तो इस सब्ज़ी में चलिए स्किप कर देते हैं। अब मैंने ऐड किया है पानी। थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में ही पानी हमें ऐड करना है, क्योंकि जो बर्फ़ी मैंने बनाया है ना उसका क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा हो गया है, तो इसीलिए पानी हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही यूज़ करना है, तो इसीलिए ज़्यादा पानी मैंने ऐड किया है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करना है और जैसे ही ग्रेवी में उबल आए ना तब इसमें ऐड कर देना है ये बर्फ़ी।
तो चलिए सारे जो बर्फ़ी है ना इसमें धीरे धीरे ऐड करना है और कुछ बर्फ़ी मतलब दो से तीन बर्फ़ी आप ऐसे तोड़ के हाथों के मदद से मैश करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे ग्रेवी का जो टेस्ट है ना ये और ज़्यादा इन्हेंस हो जाते हैं। तो इसीलिए दो तीन बर्फ़ी मैं ऐसे क्रश करके ये जो ग्रेवी है इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे ढक देंगे और ढक के ना लो फ्लेम में हम इसे कुछ देर मतलब पाँच से चार चार से पाँच मिनट तक हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। सारे जो बर्फ़ी है ना ये बिल्कुल तैर रहे हैं, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हुए हैं। इसका टेस्ट सच में बहुत अच्छा होते हैं। कभी आपके पास सब्ज़ी ना हो घर पे तो आप इसे बना सकते हैं। और सबसे लास्ट में मैंने ऐड किया है धनिया पत्ती। और धनिया पत्ती ऐड करने के बाद और ज़्यादा देर हमें इसे पकाना नहीं है, बस ऐसे मिक्स करना है और गैस का फ्लेम हमें बंद कर लेना है। और इसे बंद करने के बाद कम से कम पाँच से सात मिनट इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ढक के। पर उसके बाद जब ढक्कन खोलेंगे ना तो सब्ज़ी कुछ ऐसे दिखेगी और सच में ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। अब मैंने ले लिया है चावल, बस सिंपल चावल के साथ आज मैंने कुछ नहीं बनाया है, बस यही सब्ज़ी बनाए हैं। और इसके साथ आप थोड़ा सा सलाद परोस सकते हैं और कुछ नहीं चाहिए। सही में ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। एक ही दाल खा खा के अगर आप बोर हो गए हैं तो सारे ये मिक्स दाल मिला के कभी आप ऐसे बर्फ़ी के सब्ज़ी बना के देखिए, सही में बहुत टेस्टी लगेगा और आपके घर में बच्चों से लेके बड़े तक सबको ये पसंद भी आएगा। आप इसे चाहे तो बिना प्याज लहसुन के भी बना सकते हैं। कुछ पोस्तो दाना, काजू बादाम का पेस्ट, ये सब डाल के भी आप इसे बिना प्याज लहसुन के बना सकते हैं। तो लीजिए थाली है बिल्कुल रेडी, एकदम सिंपल है पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर रेसिपी थोड़ा सा भी अच्छा लगा है ना दोस्तों तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा और लाइक करके मेरे साथ हमेशा ऐसे ही बने रहिए। तो आप देख सकते हैं कि बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हुए हैं। तो आज के लिए इतना ही, चलते हैं, बाय बाय।